ये गन पूरे bgmi और pubg mobile का सबसे बेस्ट गन है और अगर आपको गेम में प्रो प्लेयर बनना है तो आपको इस गन को मास्टर करना पड़ेगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप इस गन को और अच्छे से यूज कर पाओगे। तो गाइस सबसे पहले आप इस गन का डिटेल्स जान लो। तो इस गन का पावर 41 है, रेट ऑफ फायर 75 है, रेंज 56 है और कैपेसिटी 30 और स्टेबिलिटी 63 है। तो गाइज इस गन के लिए बेस्ट अटैचमेंट कौन सा रहेगा ये आप खुद डिसाइड कर लोगे, बस आप ये वीडियो देखते रहो, मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा। तो सबसे पहले हम इस गन में थंब ग्रिप ट्राई करते हैं। तो गाइज गन में थंब ग्रिप लगाने से स्कोप ओपनिंग टाइम कम होता है और थोड़ा सा वर्टिकल रिक्वायल भी कम हो जाता है और स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेबिलिटी 11 पॉइंट से प्लस हो जाता है थंब ग्रिप यूज करने से। तो गाइज अब हम देख लेते हैं कि गन में हाफ ग्रिप यूज करने से क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गन में अगर आप हाफ ग्रिप यूज करते हो तो सबसे पहले तो रिक्वायल कम होता है, लेकिन जो रिक्वायल रिकवरी टाइम होता है वो बढ़ जाता है और फायर करते टाइम जो स्टेबिलिटी होता है वो भी थोड़ा सा कम हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेबिलिटी सिर्फ 8 पॉइंट से प्लस होता है हाफ ग्रिप से, लेकिन फिर भी सभी लोग जो है मतलब ज़्यादातर लोग हाफ ग्रिप ही यूज करते हैं। तो गाइज अब हम देख लेते हैं कि गन में लाइट ग्रिप यूज करने से क्या होता है। नो डाउट ये सबसे ज़्यादा इग्नोर होने वाला ग्रिप है। तो गाइज देख लेते हैं कि लाइट ग्रिप करता क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लाइट ग्रिप यूज करने से जब आप दौड़ने के बाद किसी पे एम करते हो तो एम करने का स्पीड और स्टेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाता है। और यहाँ पे आप देख भी सकते हो लाइट ग्रिप यूज करने से गन का स्टेबिलिटी 14 पॉइंट से प्लस हो जाता है, लेकिन फिर भी ये सबसे ज़्यादा इग्नोर होने वाला ग्रिप है। तो गाइज अब हम देखते हैं कि एंगल ग्रिप यूज करने से क्या होता है। तो गाइज जब हम एंगल ग्रिप यूज करते हैं गन में तो उससे तो सबसे पहले हॉरिजेंटल रिक्वायल कम होता है और साथ में साइड के नीचे तेज़ी से एम करने में हेल्प करता है। और आप यहाँ पे देख भी सकते हो कि एंगल ग्रिप गन में लगाने से गन का स्टेबिलिटी 12 पॉइंट से प्लस हो जाता है। तो गाइज अब हम देख लेते हैं कि गन में लेजर साइट यूज करने से क्या होता है। तो यहाँ पे गाइज आप देख सकते हो जब आप गन में लेजर साइट लगा के फायर करते हो, मतलब हिप फायर देते हो, बिना स्कोप ओपन करे फायर करते हो, तो जो बुलेट स्प्रेड होता है वो तो सबसे पहले कम होता है और जो गन का स्टेबिलिटी होता है वो 14 पॉइंट से प्लस हो जाता है और साथ में जो गन का रेंज होता है वो भी 6 पॉइंट से प्लस हो जाता है। तो लेजर साइट के तीन फायदे हैं। तो गाइज अब हम देख लेते हैं कि गन में वर्टिकल फोर ग्रिप यूज करने से क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब आप गन में वर्टिकल फोर ग्रिप यूज करते हो तो इसका एक ही काम है, सबसे पहले तो वर्टिकल जो रिक्वायल होता है वो कम करता है और वर्टिकल फोर ग्रिप लगाने से गन का स्टेबिलिटी 14 प्लस हो जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और अब आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि इस गन के लिए सबसे बेस्ट ग्रिप कौन सा रहेगा और आपको कौन सा ग्रिप यूज करना चाहिए। मेरे हिसाब से देखो तो एक नंबर पे मैं लेज़र साइट को रखूँगा और दूसरे नंबर पे एंगल फोर ग्रिप को, तीसरे नंबर पे लाइट ग्रिप को और चौथे नंबर पे वर्टिकल फोर ग्रिप और पाँचवें नंबर पे थंब ग्रिप और छठे नंबर पे हाफ ग्रिप को रखूंगा। तो गाइज आपके हिसाब से कौन से ग्रिप को किस रैंक पे रखना चाहिए आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। और गाइज बाकी जो Attachments हैं जैसे कि मैगजीन, मैगजीन आप जानते होंगे, स्टॉक भी जानते होंगे और साइड भी आप जानते होंगे। तो लास्ट जो ऑप्शन है मजल का, तो उसके बारे में मैं आपको समझा देता हूँ। इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है सप्रेसर का, तो ये तो सबसे पहले जो गन से साउंड निकलता है फायरिंग करते टाइम उसे डिसेबल करता है, और जो स्पार्क निकलता है जब आप फायरिंग करते हो तो उसे भी डिसेबल कर देता है, और बाकी गन के स्टेबिलिटी में इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। और उसके बाद है कंपनसेटर, तो ये सबसे बढ़िया है। कंपनसेटर से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रिकॉइल दोनों कम होता है और जो गन का स्टेबिलिटी है वो 17 प्लस हो जाता है। तो गाइस इसके बाद है फ्लैश हाइडर। फ्लैश हाइडर जो गन से स्पार्क निकलता है जब आप फायरिंग करते हो तो उसे हाइड करता है और साथ में थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रिकॉइल दोनों कम करता है और इससे गन का स्टेबिलिटी 13 प्लस हो जाता है। और गाइज इसके बाद है बैरल एक्सटेंडेड, तो इससे तीन फायदे होते हैं। एक तो गन का स्टेबिलिटी 9 प्लस हो जाता है और गन का रेंज 13 प्लस हो जाता है और गन का पावर 2 प्लस हो जाता है बैरल एक्सटेंडेड से। लेकिन ये उतना यूजफुल नहीं होता है क्योंकि ये मेन क्लासिक मैच में नहीं मिलता, ये सिर्फ लिविक में, और इसे आप TDM में यूज कर सकते हो। तो गाइज अब मैं आपको M4 का बेस्ट लोड आउट सेट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने फोर ग्रिप में लेजर साइड को रखा है और एक्सटेंडेड क्विक ड्रॉ मैग लगाया है, स्टॉक लगाया है और साइड में रेड डॉट को और मजल में कंपनसेटर को रखा है। तो ये m416 का बेस्ट लोड आउट है, इसे आप भी सेट कर सकते हो अपने गेम के अंदर।